हेलो दोस्तों आज हम अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं भीबो Y20G 2021 हाला कि भीबो के तरफ से Y20G एक अल्यडी स्मार्टफन लॉंच हो चुका है पर यह 2021 है जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं करेंगे स्मार्टफन की अन्बॉक्सिंग साथ में जानेंगे इसकी प्र 20G 2021 का जहां पर 4Gb करें में 64Gb के इंटल मेमरी है इसमें हमें एक और मिलेगा 6Gb करें और 128Gb का श्टोरेज पीछे में दिया गया कुछ की है लिटिंग फीचर जैसा कि अब देख सकते हैं साथ में जो कलर है हमारे पास वह है ऑपसिडियन ब्लैक इसमें एक और कलर इसकी MRP है रियल प्राइस में आपको वीडियो का बीचे बताऊंगा तो चलिए फटाफट इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं सबसे पहले हमें देखने मिलेगा यहां पर एक च्छोटा सा बॉक्स जहां पर दिया गया कुछ गाइड दिया गया है और सीमेजिक टूल दिया केल ल Bluetooth आर्म आपका यहां बात देता है और देखन में काफी सुन्दर है काफी कलर फुल है और एक रेंबो इसे हम साहें रखते हैं आप तो यहां पर ने दिया गया तो सबसे कि देना चाए घए रहे था चलिए इनसर को साइट करते हैं और फॉन के तरह बरते हैं तो दोस्तों यह रहा हमारे पास वीवर वाइट ट्वी ट्वीट ट्वींटी वान और लुक के मामल में बोलूंगा काफी खुपसूरत सा लूक है और जो एफेक्ट इसमें पर रहा है यह देखने में काफी सुन्दर लगता है रेंबो एफेक्ट आपको यहां पर देखनी मिलेगा जो कि काफी सुन्दर है और ग्लास बेक टाइप लगता है पर ग्लास बेक नहीं इसमें फीजिकल ऑपर विक की बात के राइट साथ में आपको देखनी मिलेगा वालियम लोकर की और पार बटम और एक साथ दिया गया है इस साथ में दिया गया है सिम ट्रे जहां पर दो सिम कार्ड एक विकल लगा सकते हैं उपर में कुछ नहीं है नीचे में दिया गया है 3.5 का Audio Jack, Micro USB Port, और प्राइमरी माइक दिया गया है बाकी और इसमें कुछ नहीं है बाकी पीछे में हमें देखने मिलेगा तीन केमरा सेटप एलेड लाइट और भीबो का ब्रैंडिंग अवरल यही है इसका अचलिए फटाफट हम फोन को बूट करते हैं और बाकी बात करते हैं इसके दिस्प्ले के मामले में तो यहां पर काफी बरा डिस्प्ले दिया गया है 6.51 इंचेस का एस्टी प्लस का IPS LCD आपको देखने मिलेगा जहां पर 270 का PPI दिया गया है और प्रैसिंग के इसाब से भीवों ने एक दिम भी अच्छा डिस्प्ले आपको नहीं दिया है अगर प्र 64 का प्रैसिंग है 14,000 और 6128 का प्रैसिंग है 16,000 और 14,000 में SD प्लस का डिस्प्ले और IPS का LCD साथ में यहां पर कोई भी प्रोडेक्शन नहीं दिया गया है अगर फोन गिरेगा तो तूटने का चांसे काफी ज़्यादा है साथ में यहां पर कोई भी SDR 10 या SDR 10 प्लस सपोर् डिजाइनिंग की बात के तो यहां पर डिजाइनिंग मुझे काफी अच्छा इंप्रेस किया है और देखने में काफी सुन्दर लगता है भी वो अकसर अपने offline market के जो स्मार्टपॉन होते हैं उसमें डिजाइनिंग काफी सुन्दर बनाता है यहां भी काफी अच्छा डि लिए है केमरा से तो चलिए बात करते है सबसे पहला सोट जो कि इसका प्राइमरी लेंस है 13 मेगा अपिसल का और फोटो का क्वालिटी बोलूंगा डिसेंट है प्राइसिंग की सबसे बोलूंगा थोरा सा यहां पर कमी है पर देखने में फोटो काफी अच्छा लग रहा है पर केमरा बोलूंगा डिसेंट इसका पीटल जैसा कि आप देख सकते हैं जो कि काफी किलियर्टी है और काफी बोलूंगयारीस्ट क्रेंया इस पर देख सकते हैं साथ मैं यह इसका पोट्रेट है जो कि आप देख सकते हैं और एगर इसकी फॉर्ण केमरा की बात करें एट मेंगार फिसल यह पर देख सकते हैं टुम सब्सक्राइब कर उडिक तिन इंटल मेमरी 2.3 गीगाट का उक्टा को पॉसेजर फंटच ओस 11 और एंडर वजन 10 दिया गया है यहां पर 11 कम से कम भीबो को देना चाहिए था जो कि लेटेस्ट है 10 दिया है और सायद 11 का अपडेट सायद मिल जाए क्योंकि भीबो अकसर अपने अपडेट के मामले में काफी स्लो है अब चलिए बात करते हैं इसकी प्रोसेजर के मामले में तो यहां पर दिया गया मीडिया टेक हिलियो फी थर्टी फाइव दोस्तों मुझे एक पास समझ नहीं आ रही है जब भीबो ने भीबो वाइट 20 जी लॉंच किया था जिसके वारे में हमने अन्बॉक्सिंग भी कि यह नहीं देखा आप जाकर देख सकते हैं वहाँ पर दिया गया था मीडिया टेक हिलियो जी एटी के गेमिंग पॉस्टर और वहाँ पर मैंने भीबो का तारीफ भी किया था कि भीबो अपने प्रोसेजर में काफी अच्छा इंप्रूब कर रहा है पर दोस्तों यह यहां पर प्रोसेजर के मामने में डाउनगेट कर दिया है अब ऐसा भीबो ने क्यों किया नहीं पता और हिलियो पी थाटी फाइब बोलूंगा तो यह बहुत ही लोग बजट सेक्जिन का प्रोसेजर है जैसे कि 9000-8000 के लगबग में हमें यह प्रोसेजर देखनी मिलता है और भीबो यहां पर अपडेट कर रहा यह डाउनगेट कर रहा पता ही नहीं चल रहा है अगर हम इनसे कॉंपेर करने जाए तो अब ते लिए बात करते हैं इस पार्फून के बैटरी और चार्जर के वारे में तो यहां पर 5000 एमेस की बैटरी दी गई है तो यहां पर माइक इस भी दिया है यह चीज मुझे बिल्कुली पसंद नहीं आए अब चलिए बात करते हैं इस पार्फून के सिक्यूटी के मामले में तो यहां पर दिया गया साइड मांटर फिंगर पींट और फेस लोग और दोनों हमने इंस्टल कर दिया तो चलिए करते हैं काफी फास्ट को रेक्रोनाइस करता है और काफी स्मूथ लीफ खोल दे लाए और फेस लोग और काफ़े अच्छा काम करते हैं तो यह अपर फुल आवर्विव भीव वाइट्टी जी ट्वेंटी ट्वान के बारे में और अगर बात करें स्मार्फ़न अपगेड है तो यह भीव वाइट क्यों कि यहां पर दिया गया है मिट्याटेक हिलियो पी 35 जो कि काफी ब्ला डाउन ग्रेड है अब वह यहां की खासियत की बात करें जो में आफ्लाइन मार्केट से बहुत लोगों से सुना हूं की वीव का बैटरी बेकप काफी अच्छा होता है मतलब बाकी स्मार्टफोन से बीव का बैटरी बाट काफी अच्छा होता है और ब kommt को क्या चीज लगी और क्या कर चीज नहीं लगी नहीं लगी बाकी स्मार्ट पुन की और बात पर अगर वीव के पेन並ी नहीं और अग्धा अच्छा स्मार्टफून चीह तो यह स्मार्फिन आपको लेकर फैदा नह सकता है Realme 8 4G ले सकता है Realme 8 4G ले सकता है जो कि काफी अच्छा अल्टरेंटिव है इसके मामले में बाकि आपको वीडियो क्या रगा वीडियो को लाइक कोमेंट सेक कर दिए तो जली मिलता है अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहेंद